Hi friends, myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक homeopathic medicine explain करूँगी जिसका नाम है sepia. मैं आपको बताऊँगी कि इसका स्फेयर ऑफ एक्शन क्या है, क्लिनिकली आप कौन-कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और कौन से डोज में आपको इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले sepia एक एनिमल किंगडम की मेडिसिन है और इस मेडिसिन को प्रिपेयर किया जाता है कटल फिश के जो इंक बैग होती है उसमें एक लिक्विड मिलता है, उस लिक्विड से इस मेडिसिन को ट्राइचुरेशन प्रोसेस से प्रिपेयर किया जाता है। अब मैं आपको sepia मेडिसिन की constitution बता देती हूँ कि आखिर sepia पेशेंट दिखने में कैसी होती है। तो sepia मेडिसिन एक टाइप का फीमेल रेमेडी है, लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि मेल्स इसको यूज़ नहीं कर सकते या फिर बच्चों के लिए ये मेडिसिन यूज़ नहीं होती है। ज़्यादातर केसेस में ऐसा देखा जाता है कि sepia female से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए यूज़ की जाती है। फीमेल्स को कोई भी प्रॉब्लम हो, जैसे कि अगर किसी फ़ीमेल को मेंसेस से रिलेटेड कंप्लेन है या फिर अगर फीमेल के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में किसी भी तरीके की कोई बीमारी हुई है तो उसके लिए sepia मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। sepia मेडिसिन की जो फीमेल होती है वो दिखने में काफ़ी स्लिम होती है और उनकी हाइट काफ़ी ज़्यादा होती है, वो टॉल फीमेल्स होती है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर बार आप किसी स्लिम या टॉल फीमेल को sepia रिकमेंड करें। कई बार ऐसा देखा जाता है कि sepia personality फैटी लेडीज़ भी हो सकती है, लेकिन उन लेडीज़ में ऐसा देखा जाएगा कि उन्हें पानी में काम करने के बाद या फिर कोल्ड एयर में, ठंडी हवा में अगर वो बैठते हैं तो उनके जो प्रॉब्लम्स है वो इंक्रीज़ होते हैं, एग्रावेशन होते हैं। तो sepia मेडिसिन दो तरीके की पर्सनालिटीज़ में काफ़ी ज़्यादा सूट करती है। फर्स्ट टॉल स्लेंडर फीमेल, इसके अलावा फैटी फीमेल्स जिसे पानी से या कोल्ड एयर से प्रॉब्लम हो, इसीलिए इस मेडिसिन को वॉशर वुमेन्स रेमेडी भी कहा जाता है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि क्लिनिकली कौन-कौन सी कंडीशन में आप sepia मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले sepia मेडिसिन माइंड के कंप्लेंट्स के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी फीमेल को डिप्रेशन है तो ऐसी फीमेल्स इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। अगर कोई फीमेल को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस या एनजाइटी की कंप्लेन होती है तो ऐसी कंडीशन के लिए भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा sepia उन फीमेल्स के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है जिन्हें चाइल्ड बर्थ के बाद डिप्रेशन हो रहा है। कई बार फीमेल्स में ऐसा देखा जाता है कि जब उनको बेबी हो जाता है, डिलीवरी हो जाती है, उसके बाद उन्हें स्ट्रेस, एनजाइटी फील होने लग जाती है, उन्हें डिप्रेशन फील होने लग जाता है। ऐसी फीमेल्स को अपने बेबी से भी कुछ खास लगाव नहीं होता। इसके अलावा उन फीमेल्स को अपने फैमिली वालों से भी कुछ खास मतलब नहीं होता है, उन्हें एवर्जन हो सकता है अपने फैमिली मेम्बर से या फिर ऐसा देखा जाता है कि जब sepia पेशेंट को डिप्रेशन होता है तो वो अपने फ्रेंड से भी बात नहीं करती है, एक तरीके का उन्हें एवर्जन होने लग जाता है लोगों से। इसके अलावा sepia उन फीमेल्स या फिर उन लोगों के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जिन्हें डिप्रेशन के बाद एवर्जन टू वर्क की कंप्लेन होती है, जिन्हें डिप्रेशन में कुछ भी काम करने का मन नहीं करता है और वो एक टाइप से अपने प्रोफेशन को कम्प्लीटली छोड़ देते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। sepia मेडिसिन मेंस्ट्रुएशन से रिलेटेड कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी फ़ीमेल के मेंसेस टाइम पे नहीं आते हैं या फिर अगर किसी फ़ीमेल को मेंसेस आते हैं तो वो इरेगुलर मेंसेस होती है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, तो ऐसी फ़ीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरीके के मेंसेस कंप्लेन के लिए sepia मेडिसिन को यूज़ किया जा सकता है। sepia मेडिसिन pcos जैसी कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर किसी फ़ीमेल को पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम है, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम का मतलब है कि अगर फीमेल ओवरी में मल्टीपल सिस्ट फॉर्म होने लग जाए जिसके वजह से फीमेल हार्मोन इम्बैलेंस होने लग जाए, तो ऐसे में फ़ीमेल को काफ़ी सारे सिम्टम आ सकते हैं, जैसे कि उनके मेंसेस टाइम पे नहीं आना। इसके अलावा ऐसी फ़ीमेल्स के फेस पे फेशियल हेयर भी हो सकता है, इनका जो वेट है वो गेन हो सकता है। इसके अलावा इनको स्किन में कई सारी जगह हाइपर पिगमेंटेशन हो सकती है, स्किन ब्लैक हो सकती है। तो ऐसी सारी कंप्लेंट्स के लिए sepia मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। pcos में ऐसा देखा जाता है कि फ़ीमेल इन फ्यूचर इनफर्टाइल भी हो सकती है, तो infertility के लिए भी sepia मेडिसिन को यूज़ किया जा सकता है। sepia मेडिसिन यंग फीमेल्स के लिए काफ़ी यूज़फुल मेडिसिन है, स्पेशली उन लड़कियों के लिए जिन्हें प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम की कंप्लेन होती है। pms का मतलब है कि फ़ीमेल को मेंसेस से पहले काफ़ी ज़्यादा पेन होने लग जाना। पेन उन्हें लोअर एब्डोमिनल एरिया में हो सकता है या फिर उन्हें बैक साइड में हो सकता है। इसके अलावा कई बार फीमेल को पैरों में भी पेन होने लग जाता है, हेडेक हो सकता है। फीमेल काफ़ी ज़्यादा एंग्री, इरिटेबल फील कर सकती है और कई बार उन्हें वीपिंग टेंडेंसी भी हो सकती है, मतलब बहुत ज़्यादा रोने लग जाना, क्राइंग स्पेल्स होने लग जाना। तो इस टाइप के सारे symptoms के लिए आप sepia मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन को ओवेरियन सिस्ट जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। कई बार फीमेल्स को ओवरी में कई सारे तरीके के सिस्ट फॉर्म हो सकते हैं। कुछ सिस्ट नॉर्मली भी हो सकते हैं जो फिजियोलॉजिकल सिस्ट होते हैं, जो ओवरीज में बनते हैं लेकिन वो आपको कोई नुकसान नहीं करते। लेकिन कई बार कुछ सिस्ट ऐसे होते हैं जो आपके हार्मोन लेवल को इम्बैलेंस कर सकते हैं या फिर बॉडी में कुछ चेंजेस लेके आ सकते हैं। तो किसी भी तरीके के सिस्ट को अगर कम करना हो तो ऐसी कंडीशन के लिए आप sepia मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन हर्सुटिज्म जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर फीमेल को किसी भी रीज़न के वजह से फेशियल हेयर हो रहे हैं उन्हें चीक्स पे या फिर अपर लिप्स पे या फिर चिन में हेयर हो रहे हैं तो ऐसी फीमेल्स इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि फ़ीमेल की बॉडी में अगर मेल हार्मोन इंक्रीज़ हो चुका है, बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो ऐसी फ़ीमेल को फेशियल हेयर हो सकते हैं। इसके अलावा pcos में भी ऐसा देखा जाता है कि फ़ीमेल्स को फेस पे हेयर होने लग जाते हैं। sepia मेडिसिन इन्फेक्शंस के लिए भी यूज़ की जा सकती है। अगर किसी फ़ीमेल को जेनाइटल एरिया में herpes हो चुका है, herpes एक तरीके का वायरल इन्फेक्शन है जो जेनाइटल एरिया में हो सकता है या फिर ये माउथ में भी हो सकता है। कहीं पे भी अगर किसी फ़ीमेल को herpes की कंप्लेन है तो वो इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन ओल्ड एज की फ़ीमेल के लिए भी काफ़ी यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी फ़ीमेल को मेनोपॉजल सिंड्रोम है, मेनोपॉजल सिंड्रोम का मतलब है कि अगर किसी फ़ीमेल को 45-50 ईयर में जब मेंसेस चले जाते हैं उस टाइम काफ़ी सारे सिम्टम आने लग जाते हैं, जैसे कि फ़ीमेल को हॉट फ्लैशेस फील हो सकता है, उन्हें sweating, mood swing, weakness, irritability feel होने लग जाती है। तो इन सारी कंप्लेंट्स के लिए आप sepia मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन को एवर्जन के लिए यूज़ किया जाता है। अगर किसी फ़ीमेल को सेक्सुअल एवर्जन है, उन्हें सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम में बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो ऐसी फ़ीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। इसके अलावा अगर किसी फ़ीमेल को ड्राइनेस है वजाइना में, वजाइना में ड्राइनेस होने के काफ़ी सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि अगर आपके बॉडी में हार्मोन कम हो रहा है तो आपको लुब्रिकेशन कम होगा। इसके अलावा अगर आपने पहले बहुत ज़्यादा एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन का यूज़ किया है तो उसके साइड इफ़ेक्ट की वजह से भी फ़ीमेल को वजाइना में ड्राइनेस हो सकती है, तो ऐसी कंप्लेन के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा मेनोपॉजल फीमेल्स को भी ये सिम्टम देखे जाते हैं कि उन्हें सेक्सुअल एक्टिविटी में मन नहीं लगता है। इसके अलावा उन्हें वजाइना में काफ़ी ज़्यादा ड्राइनेस होने लग जाती है और उन्हें वजाइनल पेन भी हो सकता है। sepia मेडिसिन को एच एस डी डी जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। एच एस डी डी का मतलब है हाइपो एक्टिव सेक्सुअल डिसऑर्डर। अगर किसी फ़ीमेल को सेक्सुअल एक्टिविटी में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है या फिर उनके जो सेक्सुअल थॉट है वो कम हो चुके हैं, उन्हें लैक ऑफ इंटरेस्ट ही कंप्लेन है, तो ऐसी फ़ीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन को लुकोरिया जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर किसी फ़ीमेल को बहुत ज़्यादा वजाइनल डिस्चार्ज होता है, लुकोरिया में फ़ीमेल को वाइट या फिर येलोइश कलर का डिस्चार्ज हो सकता है और ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि sepia की पेशेंट को यूरिनेशन के बाद लुकोरिया बढ़ जाता है, तो उसे कम करने के लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा अगर किसी फ़ीमेल को वेजिनाइटिस की कंप्लेन है, उन्हें वजाइना में कोई इन्फ्लामेशन या फिर इन्फेक्शन हुआ है जिसके वजह से उन्हें ऑफेंसिव डिस्चार्ज या फिर इचिंग हो रही है, तो ऐसी कंप्लेन के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन स्किन से रिलेटेड कंप्लेन के लिए भी यूज़ की जाती है, जैसे कि अगर किसी फीमेल को chloasma की कंप्लेन है या फिर फ्रेकल्स हो रहे हैं तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। chloasma का मतलब है कि अगर किसी फीमेल के फेस पे हाइपर पिगमेंटेशन हो जाए, ब्लैकिश डिस्कलरेशन हो जाए, तो ऐसी कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन का यूज़ आप प्रेगनेंसी के टाइम भी कर सकते हैं। अगर किसी फीमेल को मॉर्निंग सिकनेस की कंप्लेन है, मॉर्निंग सिकनेस का मतलब है कि प्रेगनेंसी के टाइम अगर फीमेल को मॉर्निंग के टाइम में बहुत ज़्यादा नोजिया या फिर वॉमिटिंग होती है तो इसी कंडीशन को हम लोग मॉर्निंग सिकनेस कहते हैं। sepia की पेशेंट में ऐसा देखा जाता है कि उन्हें खाने की स्मेल से काफ़ी ज़्यादा वॉमिटिंग होने लग जाती है, उनको हेडेक होने लग जाता है। इसके अलावा ऐसी फीमेल को piles या फिर constipation की कंप्लेन हो सकती है प्रेगनेंसी के टाइम में, तो इन सारी कंप्लेंट्स के लिए आप sepia मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन यूरिनरी कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को बेड वेटिंग की कंप्लेन है, बेड वेटिंग का मतलब है नाइट में यूरिनेशन हो जाना, अपने आप यूरिन आउट हो जाना, तो ऐसी कंडीशन के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को यूटीआई की कंप्लेन है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन बार-बार होता है, मेडिसिन लेने के बाद भी बार-बार रिकरेंट यूटीआई की कंप्लेन है, तो ऐसे लोगों को sepia मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए। इसके अलावा sepia मेडिसिन किडनी स्टोन के लिए भी यूज़ की जा सकती है। अगर किसी पर्सन को बार-बार स्टोन होता है, ट्रीटमेंट कराने के बाद भी बार-बार स्टोन हो रहा है, उनको बहुत ज़्यादा पेन होता है, यूरिनेशन में इनकॉन्टिनेंस की कंप्लेन है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन रिंग वॉर्म जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को स्किन में इन्फेक्शन हो चुका है, उन्हें बार-बार फंगल इन्फेक्शन होता है, स्पेशली फंगल इन्फेक्शन उन्हें स्प्रिंग के टाइम में होता है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन सोराइसिस जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी है या फिर उन्हें किसी भी चीज़ की एलर्जी है, उन्हें अर्टिकेरिया हो रहा है, तो ऐसे लोग sepia मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन piles के लिए यूज़ की जाती है, constipation के लिए यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को एक्सटर्नल या फिर इंटरनल किसी भी तरीके का piles हुआ है, piles में अगर ब्लीडिंग होती है, बहुत ज़्यादा पेन होता है बैठने में, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन को बहुत सालों से constipation है और वो ठीक ही नहीं हो रहा है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। sepia मेडिसिन hairfall के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है, स्पेशली अगर किसी पर्सन को hairfall चाइल्ड बर्थ के बाद हो रहा है, अगर किसी फीमेल की डिलीवरी हुई है उसके कुछ टाइम बाद ही उन्हें hairfall बढ़ रहा है, तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है।
अब मैं आपको sepia मेडिसिन का डोज बता देती हूँ कि आखिर कौन कौन से डोज में आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। तो sepia मेडिसिन आप 30 या फिर 200 डोज में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस मेडिसिन को 30 पोटेंसी में यूज़ करते हैं तो आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था sepia. मैंने आपको बताया कि इसका क्लिनिकल यूजेस क्या है, आप कौन कौन सी बीमारियों में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप कौन से डोज में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.